श्रीमत भगवत गीता श्रीमत भगवत गीता में जरूर मिलेगा। आज हम उसी श्रीमत भगवत गीता के ऐसे 11 अनमौल उपदेश आपको बताएंगे जो आपकी पूरी जिन्दगी बदल देंगे। बस आप इन बातों को वीडियो के अंत तक ठ्धान से सुनिये। जो भी व्यक्ति इस वीडियो को अंत तक सुनेगा। उसे अपनी जिन्दगी, उसे अपनी हर परिशानी का हल अवश्य मिलेगा। उसे अपनी जिन्दगी में जो कुछ भी चाहिए वो उसे जरूर मिलेगा। श्रीमत भगवत गीता का सबसे पहला उपदेश यही है कि कोई अगर आपका अपना है या कोई आपसे बड़ा है तो उसका अपने प्रती गलत विहवार कभी भी सहन नहीं करना चाहिए। यह गीता का उपदेश हमारी जिन्दगी से भी जुड़ा है। हम भी अपने मन की अधिकतर तकलिफों को ये सोचकर जिन्दगी भर सहते रहते हैं। कि ये तो मेरा अपना है, ये तो मेरा बड़ा है, इसको हम कैसे कुछ कह सकते हैं। हम अगर नहीं सहیںगे कुछ कह देंगे तो हमारे रिष्टे ही खराब हो जाएंगे हमारे रिष्टे ही समाप्त हो जाएंगे पर सोचने की बात ये है कि उस व्यक्ति को आप अपना कैसे मान सकते हैं जो आपकी तकलीफों की वज़ह हो अपना तो वो होता है क्योंकि आप जितना सहेंगे लोग आपको उतना सहने के लिए और मजबूर करेंगे कीता का पहला अध्याय जिसका नाम अरजुन विशाद योग और दूसरा अध्याय जिसका नाम सांखे योग है उसके आरंभ में अरजुन ने श्री कृष्ण के आगे अपना दुख प्रकट किया है कि हे कैशाओ मैं कौरवों से कैसे युद्ध कर सकता हूँ ये सब तो मेरे अपने ही हैं मैं कैसे बीश्म पतामा और द्रोणाचारे से युद्ध करूँगा क्योंकि वो दोनों मेरे पूजनिये हैं इसलिए इन गुरुजनों को मारने से तो अच्छा है मैं बिक्षा के अन को खाकर अपने जीवन का गुजारा करूँ और जिन कौरवों से मैं युद्ध करने जा रहा हूँ वो सब धृतराष्ट के पुत्र मेरे भाई ही हैं मेरे अपने ही हैं इन सब को मारने से अच्छा है कि मैं सन्यासी बन जाओं तो श्री कृष्ण ने अरजुन से कहा कि यहां कौन अपना है और कौन पराया है जो अधर्म करता है उसके साथ युद्ध करना तुझे मोक्ष और मुक्ती देगा तु अपने इस मन के मोह को त्याग दे नहीं तो सारा जग तेरी निंदा ही करेगा तुझे डरपोक कहेगा बात अपने पराय की नहीं है बात धर्म और अधर्म की है बात सही और गलत की है अगर तु गलत को सहेगा उसका अंत नहीं करेगा तो गलत करने वाले को और बल मिलेगा वो और भी गलत करेगा इसीलिए मन के मोह को त्याग करके तु युद्ध कर महाभारत की एक और कहानी भी है जब अर्जुन के पुत्र अभिमन्यू की युद्ध में मृत्यू हो जाती है तबर्जुन बहुत दुखी होता है रोने लगता है वो श्री कृष्ण से कहने लगा कि मेरा पुत्र अभी मन्यू मर गया है मैं ये दुख बिल्कुल भी सहन नहीं कर सकता मैं भी अपने आपको समाप्त कर लूँगा फिर भगवान श्री कृष्ण उसे आत्माओं के लोग में लेके गए जहां अभी मन्यू आनंद से बैठा हुआ था क्योंकि उसने शत्रियोचित वहवार किया इसलिए उसे उत्तम पद की प्राप्ति होई जब अरजुन अभी मन्यू के पास रोते रोते पहुचा अपने पुत्र को देखकर अरजुन बहुत प्रसंन हुआ उसे गले से लगा कर कहने लगा कि हे पुत्र तेरे बिना तो मैं जी ही नहीं सकता मैंने तो अपनी जीवन की आशा का ही त्याग कर दिया है तो अभी मन्यू कहने लगा कि आप कौन है अरजुन बोला मैं तेरा पिता हूँ तू मेरा पुत्र है अभी मन्यू तो अभी मन्यू कहने लगा कि कौन पिता कौन पुत्र मेरे हजारों जनम हुए हैं किसी जनम में आप मेरे पिता बनते हैं और किसी जनम में मैं आपका पिता बनता हूं। आत्मा का न कोई माता होता है न कोई पिता होता है। जब अरजुन ने देखा कि मेरा पुत्र मुझे पहचान भी नहीं रहा तो उसका सारा मोह खतम हो गया। इसलिए गीता के इस उपदेश को ठीक से समझ लो कि यहां कोई अपना पराया नहीं है। जो बुरे वक्त में, तकलीफ के वक्त में हमारा साथ दे, सिरफ वही हमारा अपना है, बाकी सब पराय है। गीता का दूसरा उपदेश यह है, कि जो चला गया है, कभी उसका दुख मत करो। और जो आने वाला है, उसकी बिल्कुल भी चिंता मत करो। जब महा भारत का युद्ध चल रहा था, तब अरजुन ने श्री कृष्ण से कहा, कि अगर ये युद्ध हुआ, तो करोडों लोग मारे जाएंगे, जो सैनिक और योध्धा इस युद्ध में मारे जाएंगे, उनकी इस्त्रियों का क्या होगा। समाज कैसे आगे बढ़ेगा, और भी बहुत सी बाते अरजुन ने विस्तार से कही हैं। तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, अशोच्या नन्वशोचस्त्वम, प्रग्न्या वादांश्य भाशसे, गतासून अगतासूश्य, नानुशोचन्ती पंड़ताहा। श्री कृष्ण बोले, हे अरजुन, तु बड़ी बड़ी घ्ञानियों जैसी बाते करताै, लेकिन जो सच में घ्ञानी होता है, वो जो लोग मर चुके हैं, जाचुके हैं, या एक दिन जाने वाले हैं, उनकी चिन्ता नहीं करता है, उनका दुख नहीं करता है, तेरे हाथ में कुछ भी नहीं है तू चाह कर भी कुछ कंट्रोल नहीं कर सकता जीवन और मरन ये तो प्रकृति की नियती है इसलिए जो ग्यानी होता है वो किसी के मरने पर भी रोता नहीं है ग्यानी जन ना ही बीते हुए कल का शोक करते हैं और ना ही आने वाले कल की चिंता करते हैं इस ऐसा निश्चय जिसको समझ में आ जाता है, जिसकी बुद्धी में आ जाता है, उसे कभी कोई चिंता नहीं सताती, कोई दुख नहीं सताता, हमारे सारे दुखों का कारण ही यही है, या तो हम जो वक्त गुजर चुका है, उसे सोच सोच कर परिशान होते रहते हैं, या भवि हमारे जाता हुआ कल बदल सकते हैं, और नहीं आने वाले कल पर कंट्रोल कर सकते हैं, हमारे हाथ में सिर्फ वर्त्मान है, सिर्फ आज का ही पल है, हमारा 98% तनाव और चिंताएं, भूत्काल और भविश्यकाल के बारे में सोचते रहने से होता है, हम हमेशा उसी में जीते रहते हैं, मगर वर्तमान में कभी नहीं जीते, इस पल को कभी नहीं जीते, जब आप वर्तमान का पूरा आनंद लेना सीख जाओगे, तभी आपकी जिन्दगी से तनाव कम होगा, चिंताएं खत्म होगी, वर्तमान में जीना एक बहुत बड़ी उपलब्धी है, हमारे हाथ म हमें भी सिर्फ आज का ही पल है, हमें जो भी करना है, आज ही करना है, कभी भी ये सोचकर समय को नश्ट नहीं करना चाहिए, कि अभी मेरे पास बहुत समय बचा है, एक गुरुजी ने अपने एक शिश्यक को पारस का पत्थर दिया, उनका वो शिश्य बहुत आलसी था, हर काम को कल पे टाल देता था, तो गुरुजी ने उसे कहा, कि मैं तुझे ये पारस पत्थर दे रहा हूं, इस पारस पत्थर से जब तू लोहे को इस परश कराएगा, तो वो लोहा स्वर्ण बन जाएगा, सोना बन जाएगा, और ये पारस पत्थर मैं तुझे एक महीने के के लिए दे रहा हूं। जब एक महीना समाप्त हो जाएगा, तब मैं तुझ से ये पत्थर वापस ले लूँगा। तब तक तु इस पत्थर को अपने पास ही रख। गुरुजी का वो शिश्य बजार में लोहा खरीदने के लिए गया। जब बजार में वो लोहा खरीदने पहुचा तो उसे लोहे का वो रेट बहुत महंगा लगा। उसने कहा थोड़े दिन रुक के ले लूँगा जब लोहे का रेट कम हो जाएगा। पर उसकी बुद्धी में ये बिलकुल नहीं आया कि इस लोहे को मैं सोना बना कर बहुत अधिक धन बना सकता हूँ। लेकिन उसके मन की सुस्ती उसके मन का आलस्य उसकी वजह से उसने उस काम को कल पे टाल दिया। ऐसे ही करते करते पुरा महिना समात हो गया। फिर गुरू जी उस शिश्य के पास आप पहुचे कि बताओ तुमने कितना सोना बनाया। शिश्य बोला कि मैंने तो अभी सोना बनाना भी नहीं किया, तो गुरु जी ने कहा, मुझे मेरा वो पारस पत्थर वापस चाहिए, शिश्य बोला कि नहीं, मुझे थोड़ा वक्त दीजिये, मैं थोड़ा सोना बनाना चाहता हूँ, गुरु जी ने कहा, कि ये पारस पत्थर पूरा एक महिना तेरे पास था, पर तु हो चुका है ऐसे ही ये हमारा जीवन है हमारी जिन्दगी है और ये समय ही पारस पत्तर है हम समय के एक एक पल से अपनी जीवन को सोना बना सकते हैं लेकिन हमें ये लगता है कि हमारे पास बहुत समय बचा है एक दिन जिन्दगी को जी लेंगे एक दिन जिन्दगी में खुश हो जाएंगे, लेकिन वो दिन कभी नहीं आता और हम जिन्दगी भर भागते रहते हैं, चिंता करते रहते हैं दुखी होते रहते हैं लेकिन जिन्दगी को जीना खुश रहना हम भूल जाते हैं इसलिए गीता का ग्यान हमें ये सिखाता है कि आप आज में जीना सीखो, इस पल में जीना सीखो गीता का तीसरा अबदेश ये है कि मौत से डरना बिलकुल व्यर्थ है श्री कृष्ण ने गीता में कहा है ये संसार मृत्यू लोग है जिसका भी जन्म हुआ है वो एक दिन जरूर मर जाएगा जिसका आरंब हुआ है उसका अंत अवश्य होगा हम इसे रोक नहीं सकते जैसे हम रोज कपड़े बदलते हैं वैसे ही हमारी आत्मा नया शरीर धारन करती है मृत्यू सरफ इस जीवन का एक नया आरंब है इस जीवन का अंत नहीं है आत्मा कभी नहीं मर सकती और ना ही उसे कोई मार सकता है लेकिन मौत का डर मनुश्य को सबसे ज़ादा लगा रहता है मौत का दुख भी इनसान को सबसे ज़ादा होता है एक पेड में दो पक्षियों का जोड़ा रहता था उन दोनों को एक दूसरे से बहुत प्रेम था उन्होंने साथ जीने मरने की कस्मे खाई थी एक दिन वहाँ एक शिकारी आया और उसने एक तीर चलाकर वहाँ पेड पर बैठे मादा पक्षि को मार दिया तो वो अकेला नर पक्षि रोने लगा कि मैं तुम्हारे बिना कैसे जी पाऊंगा तुम्हारी जगए मेरी मृत्यू आ जाती मेरा जीवन तुमको मिल जाता वो रोरो के बहुत विलाब करने लगा इतने में ही उस शिकारी ने दूसरा तीरी चलाया और उस नर पक्षि को भी मार दिया वास्तविक्ता में ये कहानी हमारी ही है हम भी रोते रहते हैं जब कोई मरता है तो लेकिन हमें ये नहीं पता कि एक नएक दिन हमारा भी जीवन समाथ हो जाएगा हम भी उसी मृत्यू के पेड़ पे ही बैठे हैं लेकिन शरीर का मिटना हमारा अंत नहीं है श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि हे अर्जुन तेरे और मेरे अनंत जन्म हुए है तुझे कुछ भी याद नहीं है लेकिन मुझे सब याद है जो व्यक्ति इस सत्य को समझ ले कि मैं यहां इस संसार में कुछ समय के लिए आया हूँ उसकी जिन्दगी के सारे जगडे सारे दुख सारी चिंताएं ही समाब्ध हो जाएंगी जब इस संसार से जाना ही है तो दुख इस बात का पहले के जमाने में सादू महात्मा लोग पैदल यात्रा करते थे यात्रा करते करते वो एक नगर में पहुँचे वो महात्मा बहुत ठक चुके थे उस नगर में उन्होंने एक महल देखा और उन्होंने उस महल में जाकर विश्राम करने का सोचा और वो महल में जाकर सो गए जब उस महल में वहां का राजा पहुचा तो अपने पलंग पर उस महात्मा को सोता देखकर बहुत हैरान हो गया राजा उस महात्मा से पूछने लगा कि तुम मेरे महल में कैसे घुसाए और मेरे बिस्तर पर सो रहे हो महात्मा कहने लगा ये तुम्हारा महल है मुझे तो लगा ये धरमशाला है तो राजा ने कहा आपको मेरा महल धरमशाला कैसे लगा तो महात्मा ने राजा से प्रश्ण किया कि तुम से पहले इस महल में कौन रहता था तो वो राजा बोला कि मुझ से पहले मेरे पिता यहां पर रहते थे और उस से पहले मेरे दादा जी यहां पर रहते थे तो महात्मा ने फिर प्रश्ण किया कि क्या तुम इस महल में हमेशा रहोगे या तुम्हारे बाद कोई और रहेगा तो राजा कहने लगा कि मेरे बाद मेरा पुत्र इस महल में रहेगा तो महात्मा राजा से कहने लगे कि जिस जगह पर रहने वाले बार बार बदल जाते हो उसे घर कैसे कह सकते हो वो तो धर्मशाला ही है इसलिए तेरे महल को धर्मशाला समझ कर मैं इसमें रात पिताने के लिए आ गया धर्मशाला जान जग को जीव सब महमान है मुह किस से मत करो सब स्वपन का सामान है यदि हम भी इस बात को समझ लें कि हम यहां कुछ समय के लिए आए हैं आनंद करने के लिए आए हैं खुश रहने के लिए आए हैं तो हमारे सारे दुख ही समाथ हो जाए जब हम अपना मुह यहां जमा लेते हैं अपना दावा यहां जमा लेते हैं कि ये मेरा है इसे में छोड़ नहीं सकता इसके बिना में जी नहीं सकता तो हमारा जीवन दुखों से भर जाता है इसलिए जीवन में मृत्यू का भैत्याग करके जीवन का प्रतिपल आनंद लेना चाहिए गीता का चौथा उपदेश मन और विचारों को कंट्रोल किये बिना जीवन में कभी शांती और सुकून मिलने वाला ही नहीं है अर्जुन ने श्री कृष्ण से कहा कि मेरा मन सही गलत सब कुछ जानता है फिर भी मेरे विचार और मेरा मन मुझसे कंट्रोल नहीं होता मैं जो करना चाहता हूँ वो कर नहीं पाता हूँ और जो नहीं करना चाहता हूँ वो मेरा मन मुझसे जवरदस्ती करवाता है इसलिए मैं बैचेन हो गया हूँ मुझे शांती प्राप्त नहीं हो रही तो श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, उसके लिए तुझे अपने मन और विचारों से डिटैच होकर, अपने मन और विचारों को सही दिशा में ले जाने की प्रेक्टिस करनी होगी, अभ्यास करना होगा और ये एक दिन का काम नहीं है, जब तक तु अपने मन और विचार और परिशान रहता था एक दिन वो अपने गुरू जी के पास कया और उनसे कहने लगा कि मेरा मन बहुत बेचेन है मैं बहुत परिशान हूँ मैंने पुरे संसार को जीत लिया है सब कुछ है मेरे पास पर मैं खुश नहीं हूँ मेरे मन में सुकून नहीं है शांती नहीं है तो गुरू जी ने राजा से कहा कि तुम्हारे नगर में अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने सुकून को प्राप्त कर लिया है शांती को प्राप्त कर लिया है तुम उसका एक बार कुरता पहन लो तो तुम्हारे जीवन में भी शान्ती आ जाएगी राजा बहुत प्रसन्न हो गया कि ये तो बहुत आसान काम है वो अपने राज महल में आया और राजसभा में वो सबसे कहने लगा कि आप लोगों में से जो भी शान्त हो चुका हो जिसे सुकून मिल गया हो वो अपना कुर्ता मुझे दे दे वो बदले में जितना भी धन मांगेगा मैं उसे दे दूँगा सब लोग एक दुसरे का मुझ देखने लगे पैसो का लालच आया लेकिन सब को एक दुसरे की सच्चाई पता थी क्योंकि किसी की जिन्दगी में भी शांती और सुकून नहीं था सब अपना सर जुका कर वहां पर खड़े हो गए फिर उस राजा ने पूरे नघर में डिनोरा बटा दिया कि जिसे भी शांती प्राप्त हो चुकी हो सुकून प्राप्त हो चुका हो वो मेरे पास आकर अपना कुर्ता दे दे वो जितना कहेगा उससे उतना ही धन दिया जाएगा लेकिन एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जिसे शांती प्राप्त हो चुकी हो वास्तविक्ता में जब कोई मरता है तब हम कहते हैं कि वो फला व्यक्ति आज शांत हो गया कभी किसी जिन्दा इंसान के लिए नहीं सुना कि एक जीता जाकता इंसान शांत हो गया है राजा के सैनिक पूरे शहर में नूमते रहे फिर उन्हें पेड के नीचे एक महात्मा तबस्या करता दिखा जिसके चहरे पे एक शांती थी सुकून था वो सैनिक उस महात्मा के पास आकर पूछने लगे कि क्या आपने शांती प्राप्त कर ली है सुकून प्राप्त कर लिया है महात्मा ने कहा मैं पूरी तरह से शांत हूँ तो सैनिक उसे राजा के पास ले आए राजा ने उस महात्मा से प्रश्ट किया कि क्या आपको शांती और सुकून प्राप्ट हो चुके हैं वो महात्मा कहने लगे महराज मैं पूरी तरह से शांतू मुझे कोई चिंता नहीं मुझे किसी चीज की लालच नहीं मुझे कोई अच्छा नहीं है तो राजा भी बहुत प्रसन्न हो गये कि आखिर वो व्यक्ती मिल ही गया जिसे शांती की प्राप्टी हो चुकी है जिसे सुकून प्राप्ट हो चुका है तो राजा उस महात्मा से कहने लगे कि हे महात्मा आप कृप्या करके अपना कुर्टा मुझे दे दीजे बदले में आप जो मांगेंगे मैं आपको दे दूँगा वो महात्मा कहने लगे कि महराज सुकून और शांती तो मुझे मिल चुके हैं लेकिन क्या करूँ मेरे पास कुरता ही नहीं है पहनने के लिए जो मैं आपको दे सकूँ जब राजा ने उस महात्मा की ये बात सुनी कि इस महात्मा के पास पुर्ता भी नहीं है पहने के लिए उसके बाद भी ये महात्मा एकड़म शांत है इसके जीवन में सुकून है मैं सारी जिन्दगी धन को जोडने में लगा रहा दुनिया जीतने में लगा रहा लेकिन मुझे शांती नहीं मिली सुकून नहीं मिला क्योंकि शांती और सुकून बाहर की चीज नहीं है अपने भीतर की चीज है इसलिए जबतब कोई व्यक्ति अपने मन और विचारों को कंट्रोल नहीं करता तब तक उसके जीवन में सुकून और शांती नहीं आती और गीता का उबदेश हमें यही सिखाता है कि जीवन में शांती चाहिए तो मन को शांत करना सीखो गीता का पाँचफा उबदेश यह है कि वासना, प्रोध और लालच सर्वनाश का कारण है नर्क का दुआर है जिस भी मनुश्य में ये तीन अवगुण होते हैं वो हमेशा दूसरों को दुख पहुचा कर अपने ही सुख और स्वार्थ की पूर्ती करता रहता है किसी भी चीज़ की अजसे जादा वासना करना और क्रोधी स्वभा होना और मन में लालच होना उसके जीवन के सुख को समाप्त कर देते हैं उसके सारे रिष्टों में जहर भर देते हैं इन्हें नर्क का दुआर इसलिए कहा गया है क्योंकि जिस इंसान में अत्यादे क्रोध है लालच है वासना है उसका पूरा जीवन जहर से भर जाता है उसको मरने के बाद नहीं जीते जी यहीं पर नर्क का दर्शन होता है गीता का छठा उबदेश यह है कि सब भगवान एक ही हैं पोई छोटा बड़ा नहीं है सब एक परब्रम परमात्मा के अलग-अलग रूप और नाम है श्री कृष्ण ने गीता के दस्वे अध्याय विभूती योग में बताया है कि जितने भी जगत के देवी देवता है वो सब मेरी ही विभूती है मैं ही शिव हूँ मैं ही इंद्र हूँ मैं ही यक्षराज कुबेर भी हूँ मैं ही अगनी देव हूँ देवताओं के गुरु ब्रस्पती भी मैं हूँ, समुद्र भी मैं ही हूँ, अक्षरों में ओम भी मैं ही हूँ, काल का महाकाल भी मैं ही हूँ, सारे जगत का नाश, उत्पत्ती और पालन करने वाला भी मैं ही हूँ श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि मेरी विभूतियों का कोई अंत नहीं है इसलिए सब भगवान, सब नाम, सब देवता मेरे ही रूप है इसलिए तो किसी भी देव या इश्वर में कभी भेद बुद्धी मत करना कभी किसी को छोटा बड़ा मत समझना और गीता का उपदेश हमें ये सखाता है कभी भी किसी दूस्ते के इश्ट को छोटा नहीं समझना चाहिए या इस बात पर जगड़े फसाद नहीं करने चाहिए कि कौन बड़ा है और कौन छोटा है गीता का सात्वा उपदेश ये है सुख की इच्छा ही आखिर में हमारे दुखों का कारण बनती है श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि मनुष्य जितना सुखों की लालसा और इच्छा करता है उतना ही उसकी इंद्रियां सुख भोग में आसक्त हो जाती है उतना ही इंसान का मन संसार के सुख और आकरशन का गुलाम बन जाता है और जितना सुख के पीछे भागेगा उतना ही उसे दुख के अनुभव से भी गुजरना पड़ेगा क्योंकि ये संसार का नियम ही है जो चीजे शुरू में मन को बहुत आकरशित करती है बाद में बहुत दुख देती है और जो चीजे शुरू में मुश्किल लगती है कठिन लगती है बाद में हमें बहुत काम आती है गीता का आठवा अब्देश ये है जो भी मनुश्य दुनिया के सारे सहारे छोड़ कर सिर्फ भगवान को ही अपना सहरा मान लेता है उसकी हर जरूरत वो इश्वर पूरी करता है उसकी हर प्रकार से रक्षा वो परमात्मा ही करता है अनन्याश्चंत यो माम ये जनाह परियु पासते तेशाम नित्या भी युकता नाम योगक शेमम वहाम में हम जो भी व्यक्ति मुझे ही अपना सहरा मानता है उसका योग शेम मैं वहन करता हूँ योगक शेमम वहां में हम अथार्थ जो चीज नहीं मिली है उसकी प्राप्ति कराना उसका नाम योग है और जो चीज जीवन में मिली हुई है उसकी रक्षा करना उसका नाम शेम है तो श्री कृष्ण कहते हैं जो मुझे पे डिपेंड हो जाते हैं उनको जो चाहिए वो मैं जरूर देता हूँ और उनकी हर प्रकार से मैं रक्षा भी करता हूँ गीता का नवा उपदेश ये है कि इस संसार में हमारा कुछ भी नहीं है गीता सार में आपने कई बार सुना होगा कि तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो तुम क्या लाए थे जो तुमने क्या पैदा किया जो नश्ट हो गया तुमने जो लिया यहीं से लिया जो कुछ भी दिया यहीं पढ़ दिया जो आज तुम्हारा है कल किसी और का होगा क्योंकि परिवर्तन इस संसार का नियम है कल तक जिसके बिना आप जी नहीं सकते थे आज उनसे कोई रिष्टा ही नहीं है बात्ची तक नहीं है कहा गए वो जीवन भर के सारे रिष्टे वो सारे मित्र जो साथ जीने मरने की बाते करते थे आज पता भी नहीं कि वो लोग कहां चले गए इस संसार परिवर्तन शील है सब लोग यहां बदल जाते हैं हर रिष्टा बदल जाता है और तो और ये हमारा शरीर भी हर दिन बदल रहा है बच्पन से जवानी जवानी से बड़ापा और एक दिन ये शरीर हमारा साथ छोड़ देता है तो किसके लिए रोना और किसकी चिंता करना हम सारी जिन्दगी चीजों को, रिष्टों को जिन्दगी को बनाने में सजाने में, समारने में लगे रहते हैं लेकिन एक दिन सब कुछ बिखर जाता है सारी जिन्दगी जिस संपती, जिन रिष्टों के लिए हम लड़ते रहते हैं एक दिन सब कुछ छोड़ करके हमें इस दुनिया से जाना पड़ता है गीता का दस्वा उपदेश हमें ये सिखाता है कि किसी से भी अजसे जादा मोह कभी मत करना श्री कृष्ण ने गीता का पूरा ग्यान ही अर्जुन के मोह को नश्ट करने के लिए कहा है ये मोह ही है जो इंसान को सबसे जादा रुलाता है मोह इतना बलवान है कि शेर जेसे इंसान को भी गीदर बना देता है जो अर्जुन युद्ध में देवताओं से भी जीत गया पर अपने रिष्टेदारों को युद्ध में देखकर उसका हाथ कापने लगा वो बोला हे केशव मेरे हाथ में धनुष पकरने की ताकत भी नहीं बची है मेरे हाथ काप रहे हैं मैं युद्ध नहीं कर पाऊंगा ये मोह इतना पेनफुल होता है जिसकी पीड़ा ना सह पाने के कारण कई लोग अपनी जिन्दगी खतम कर देते हैं आत्म हत्या तक कर लेते हैं कि उस व्यक्ति के बिना हम जी नहीं पाएंगे जीवन में किसी से भी हद से ज़्यादा मोह करोगे तो जीवन भर पीड़ा का ही सामना करना पड़ेगा जो व्यक्ति अपने मोह से बाहर नहीं आता उसका सब कुछ उससे चिन जाता है उसकी सारी खुशी खत्म हो जाती है इसलिए गीता का ग्यान बार बार यही सिखाता है कि अपने मन के मुँख को त्याक करके आप बलवान बनो, बुद्धिमान बनो, सत्य के दर्शन करो कि वास्त विक्ता क्या है क्योंकि हमारा मौह हमें हमेशा जूट ही दिखाता है जूट पे ही विश्वास दिलाता है और दिल में जूट ही उम्मीदे जगाता है और ये ही हमारे दुखों का सबसे बड़ा कारण है हम ही मौह कर लेते हैं हम ही लोगों से उम्मीदे लगा बैठते हैं पर वास्त विक्ता बिलकुल अलग होती है लोग वैसे नहीं होते जैसे हम माल लेते हैं जैसा हम समझ लेते हैं क्योंकि मोह के कारण हमें सच्चाई नहीं दिख पाती लोगों का असली चहरा नहीं दिख पाता इसलिए गीता का उपदेश हमें ये सिखाता है कि जीवन में अगर आनंद और प्रसंदता से रहना है तो किसी में भी हज़ से जादा मोह कभी मत करना गीता का ग्यारवा उपदेश ये है कि इस दुनिया में अगर आए हो तो दुख तो मिलेगा ही मिलेगा दुख से कभी घबराना मत दुख से कभी डरना मत श्री कृष्ण ने गीता में कहा है कि ये संसार दुखालयम अशाश्वतम है अधार्थ ये संसार दुखों का घर है जैसे आउशधालयमे आउशधी मिलती है उस्तकालयमे पुस्तके मिलती है चिकिसालयमे चिकिसा होती है वैसे इस संसार को भी श्री कृष्ण ने एक नाम दिया है दुखा लए जहां पर दुख मिलता हो दुख तो यहां हर किसी के जीवन में आता ही है लेकिन अगर दुख आया है तो सुख भी आएगा इसलिए दुख से कभी डरना नहीं चाहिए क्योंकि यह संसार दुखा लए भी है और अशाश्वत भी है अशाश्वत का मतलब ही होता है कि यहां पर्मानेंट कुछ भी नहीं है यहां सब कुछ बदल जाता है दुख सुख में बदल जाता है और सुख दुख में बदल जाता है सम्मान अपमान में और अपमान सम्मान में बदल जाता है खुशी दर्द में और दर्द खुशी में कभी भी बदल जाती है जीत हार में और हार जीत में यहां कभी भी कुछ भी बदल सकता है कुछ भी पर्मानेंट नहीं हम पर्मानेंट है नहीं हमसे जुड़ी कोई चीज यहां पर पर्मानेंट है क्योंकि यह संसार अशाश्वत है शाश्वत नहीं है यहां सब कुछ बदलने वाला है यहां कुछ भी पर्मानेंट नहीं रहेगा तो आपका दुख भी पर्मानेंट नहीं रहेगा इसलिए दुख से कभी भी डरना नहीं चाहिए गीता का ये उपदेश हजारों साल कुराना है लेकिन आज भी नए से नया है पूरे विश्व में गीता को सबसे ज़ादा पड़ा गया है और सबसे कम समझा गया है श्रीमत भगवद गीता के ये उपदेश अगर कोई व्यक्ती ठीक से समझ ले और उसे अपनी जिंदगी में उतार ले वो ये पक्की बात है वो अपनी जिंदगी में जो चाहे वो हासिल कर सकता है अपनी जीवन की हर समस्या से वो एक पल में बाहर आ सकता है श्रीमत भगवद गीता के इस दिव्य उपदेश को हमें बार बार सुनना चाहिए हर रोज सुनना चाहिए जब भी जीवन में कोई चिंता या परिशानी आए तो एक बार इस उपदेश को जरूर सुन लेना और मन में ये विश्वास रखना कि गीता का ये उपदेश आपके जिन्दगी की हर परिशानी में आपको राह अवश्य दिखाएगा